सभी दोस्तों को नमस्कार। मैं Sube Singh हरियाणा भिवानी से आपका स्वागत है, वेलकम, आपका अभिनंदन है। आज दोस्तों हम इंडो इजराइल का जो प्रोजेक्ट है लाडवा में कुरुक्षेत्र में आए हुए हैं। तो यहाँ काफ़ी वैरायटी की पहले ट्राई किया गया और अब इसमें फ्रूटिंग आई हुई है। ये anna का प्लांट है, ये मूल रूप से इजराइल की वैरायटी है और इसमें भी फ्रूटिंग है कि तुड़ाई भी चालू हो गई है। और ये इसका साइज़ है, आप देख रहे हैं ये anna का। तो इसमें ऐसे लगते हैं, ये तीन तीन चार चार के गुच्छे हैं। तो अभी काफ़ी उन्होंने इससे मई के लास्ट से तुड़ाई शुरू कर देते हैं ये, और जो पक जाता है उसको मार्केट में बेच देते हैं। तो जो anna वैरायटी है वो अपने हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, झारखंड, छत्तीसगढ़ में सभी जगहों में कामयाब है। और इसको हम 47, 48 डिग्री तक हम इसको लगा सकते हैं और ये गर्मी में भी सहन कर सकता है। ये इसमें इतनी पावर है कि आप राजस्थान में भी जहाँ 47, 48 टेम्परेचर है वहाँ भी लगा सकते हैं। तो ये जो प्लांट है ये इंडो इजराइल प्रोजेक्ट के तहत तैयार किए गए हैं और डॉक्टर परमार यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश में भी मिलते हैं प्लाट प्लांट ज़्यादातर ये। और हम जो ये प्लांट है ये ज़्यादातर, क्योंकि ये प्लांट अभी यहाँ नहीं देते, तो हम डॉक्टर परमार यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश से ही anna के प्लांट लेते हैं। और हमने ये दिखाना की कोशिश की है कि भाई आप हरियाणा में कहीं भी एप्पल के प्लांट लगा सकते हैं और उसमें फ्रूटिंग ले सकते हैं। बहुत से भाई कहते हैं कि भाई इसे भाई हरियाणा, पंजाब में, राजस्थान में नहीं हो सकता, लेकिन अब ऐसा नहीं है। ये हरियाणा लाडवा में फ्रूटिंग आई हुई है और ये जो प्लांट है ये anna के आप देख रहे हैं। तो आप ऐसे एक दो कुछ प्लांट लगा कर ट्राई कर सकते हैं। उसका साइज़ भी आपको दिखाया गया है, ठीक है, और इसका मिठास भी है। तो दोस्तों ये anna प्लांट की जानकारी थी, उसको हम इसमें लगा सकते हैं, इसमें आपको दिसंबर में लगा सकते हैं। ये dorset golden है, तो dorset golden पर भी कलर आएगा इसमें। इसका भी साइज़ बहुत अच्छा है, आप देख रहे हैं। तो अभी इसमें जो साइज़ है बढ़ने लग रहा है। तो अभी ये पूरा जून चलेगा और जून के लास्ट में तक ये चलता है, 10-15 जुलाई तक भी कई बार इसमें फ्रूटिंग रहती है। तो जब आप anna के प्लांट लगाते हैं, 10-15 लगाते हैं, तो कुछ प्लांट हमें ज़रूर dorset golden के भी लगाने चाहिए। तो इन ऐसे तो प्लांट फ्रूटिंग दोनों में आती है, पर ऐसा कहा जाता है कि ऐसा है भी साइंटिस्ट में कि एक ये जब हम anna के 10 प्लांट लगाते हैं तो एक दो प्लांट dorset golden का होना चाहिए। अगर आप नहीं भी लगाते, जब फ्रूटिंग तो आती है, लेकिन क्या है कि थोड़ा सा फ़र्क रहता है। तो इसका मिठास देखते हैं कैसा है।
इसमें जो रस है बहुत ही ज़्यादा है और मिठास भी बहुत ज़्यादा है। तो आप ये वैरायटी है ये ये आप लगाने के लिए ट्राई कर सकते हैं पंजाब में, हरियाणा में, राजस्थान में, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो जाली लगाई हुई है, ये पक्षियों से बचने के लिए, बंदरों से बचाने के लिए लगाया हुआ है, क्योंकि इसमें दिक्कत आती है, क्योंकि इतनी देखभाल की जाती है, इतना महंगा फ्रूट होता है ये, फिर बंदर या पक्षी इसमें नुकसान कर देते हैं, तो फिर इसके आगे बिक्री नहीं हो पाती। तो ये इसकी ये किया गया है। और ये जो आप देख रहे हैं dorset golden है, और इसमें भी बहुत अच्छी फ्रूटिंग आई हुई है। तो आप ऐसे प्लांट लगाने हैं आपने, dorset golden है, anna है, तो ये प्लांट हमसे ले सकते हैं पंद्रह दिसंबर के बाद, और क्योंकि ये दिसंबर में ही लगाने का सबसे बढ़िया है। सभी दोस्तों को नमस्कार।